सल्मान खान के रियालिटी शो बिग बॉस 16 की हर जगह चर्चा हो रही है शो में कंटेस्टेंट्स धमाल मचा रहे हैं 14 हफते में घर में कंटेस्टेंट्स की परिवार के एक-एक सदस्य ने एंट्री ली जिससे शो का माहौल पूरी तरहा बदल गया है बिग बॉस 16 में सुम्बल तौकीर खान का सपोर्ट करने उनके बड़े पापा एकबाल हसन खान ने एंट्री ली इस दोरान उन्होंने पूरे शो में धमाल मचा दिया सुम्बल के ताउजी ने घरवालों को खूब हसाया वही उन्होंने अपनी लाडली को खेल पर ध्यान देने की सलहा दी हाला कि अब आक्ट्रेस के बड़े पापा शो से बाहर आ चुके है और उन्होंने एक इंट्रव्यू दिया है जिसमें उन्होंने बताया कि सुम्बल को किस से दूर रहना चाही दरसल सुम्बल के बड़े पापा इकबाल ने शो से बाहर आकर एक इंट्रव्यू दिया जिसमें उन्होंने बताया कि सुम्बुल को शो में टीना से सावधान रहने की जरूरत है उन्होंने कहा कि सुम्बुल पहले की तुला में अब गेम में अच्छा कर रही है अभी उसे थोड़ा और खुलने की जरूरत है लेकिन शो में वो अपने वन लाइनर से सब की बोलती बंद कर देती है। शो में मेरी उससे मुलाकात हुई और अब वो खेल में और भी बहतर करेगी। वो एक मजबूत प्रतियोगी के रूप में उभरेगी। सुम्बुल को शो में टीना से सावधान रहने की जरूरत है क्योंकि वो शो में सब को तंग करती हैं। ऐसे में सुम्बुल को टीना से दूर ही रहना चाहिए। इसके आगे इंटिव्यू में एकबाल हसन खान से ये भी पूछा गया कि वो शो में किसे विनर के रूप में देखते हैं इस सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने उस कंटेस्टेंट का नाम लिया जिसे वो काफी मजबूत मानते हैं उन्होंने शिफ्ट ठाकरे को विनर बताया है बताने कि शिफ्ट ठाकरे बिग बॉस सोला के मजबूत कंटेस्टेंट है और कई सेलेब्स ने भी उन्हें शो का विनर बताया है बात करें सुंबुल की तो वो इस शो की highest paid contestant है उन्हें शो में रहने के लिए हर हफते 12 लाख रुपए मिल रहे है सुंबुल की वज़े से बिग बॉस को जबरदस्थ TRP मिल रही है बताया जा रहा है कि फैंस भी सुंबुल को जम कर votes दे रहे हैं ऐसे में वो सब को कड़ी टक कर दे रही है सुंबुल को लेकर कहा जा रहा है कि वो बिग बॉस की finalist भी बन सकती है ऐसे में देखने वाली बात तो अब ये होगी कि सुंबुल ये शो जीत पाती है या नहीं वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिग बॉस 16 से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ बिग बॉस को अच्छी तरह जान चुका है परत चुका है और इनका तोड ढून चुका है तो वो बिलकुल गलत समझ रहा है वाव इसका मतलब यह है कि आप ही घर वालों के पीछे पड़ेंगे उनसे जवाब मांगेंगे और उनकी क्लास लेंगे जैसे कि इस बार वीकेंड पे मेरी चुटी चल नहीं सलमा चल तो आप भी नहीं कर पाएंगे